है। ओके चलिए अब वॉइस भी आ जाएगी, अब वॉइस भी आ जाएगी दोस्तों, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा। तो चलिए अब वॉइस भी आ गया है और सेशन को स्टार्ट करते हैं। वॉइस भी अब आ जाएगी, कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। चलिए दोस्तों, तो वॉइस भी आ जाएगी और I hope voice सबको आ रही होगी और अपने सेशन को अब स्टार्ट करेंगे। तो जल्दी से गुड आफ्टरनून दोस्तों, और सभी का स्वागत है आज के वीकली Current Affairs के सेशन में, और मैं शशांक स्वागत करता हूं आप सभी का। तो उम्मीद करता हूं आप सबको ऑडियो वीडियो दोनों क्लियर होगा, वॉइस भी प्रॉपर आ रही होगी और सबको प्रॉपरली स्क्रीन पे सब कुछ दिखाई भी दे रहा होगा। तो अब स्टार्ट करेंगे आज के सेशन को, अब स्टार्ट करेंगे आज के सेशन को। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं और आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है वीकली Current Affairs, यानी जो इस सप्ताह के इंपॉर्टेंट Current Affairs हुए हैं उनको एमसीक्यू फॉर्मेट में। तो सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको अपनी अचीवर्स की आर्मी से मिलवा दूं कि ये वो 3000 प्लस कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने BYJU'S Exam Prep के साथ जुड़कर अपनी डिफेंस एग्जाम की तैयारी को कंप्लीट किया और आज सिलेक्शन ले चुके हैं। तो ये हमारे 3000 प्लस कैंडिडेट हैं जिन्होंने डिफरेंट डिफरेंट डिफेंस एग्जाम में अपने झंडे गाड़े हैं। अपने बारे में बेसिक मैं बता दूं कि मेरा नाम शशांक है, 10 प्लस इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस, जिसमें मैंने डिफरेंट कैटेगरी के सेगमेंट्स को सेगमेंट्स के स्टूडेंट्स को पढ़ाया है। और आपके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि वो मैं खुद भी 117 कोर्स एनडीए का एक रिकमेंडेड कैंडिडेट हूं फ्रॉम 34 SSB इलाहाबाद। तो आज का सेशन स्टार्ट करेंगे। सो अंशु रानी, एक डाउट है तो ठीक है, आप अपना डाउट कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए, फिर हम लोग अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे। So sir please English start करना है, सर प्लीज टेल मी। तो इंग्लिश को कैसे स्टार्ट करना है, इंग्लिश का जो सर है वो आपको बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे कि इंग्लिश को किस तरीके से स्टार्ट करना चाहिए। मेरा मानना है कि अगर आपका इंग्लिश वीक है तो आप किसी न्यूज़पेपर की सहायता से भी स्टार्ट कर सकते हैं। वोकैब बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो हमारी वोकैब की क्लासेस जो इंग्लिश के सर लेते हैं उसको भी जरूर ज्वाइन करिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, और आज एक इंपॉर्टेंट वर्कशॉप होने वाला है अभिषेक लाखर सर के द्वारा 23 दिसंबर 2022, यानी आज 9 बजे सुबह में, रात में सॉरी। तो आप चलते हैं आज के इंपॉर्टेंट सेशन की तरफ, और ये रहा आपका पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि which of the following player has won golden ball in the FIFA World Cup 2022। So FIFA World Cup 2022 में किस प्लेयर ने गोल्डन बॉल अवार्ड जीता है? ऑप्शन है Kylian Mbappe, Lionel Messi, Paulo Dybala और रॉबर्ट लेवांडोव्स्की। तो किसने जीता है इस बार का गोल्डन बॉल अवार्ड, ये आपका क्वेश्चन है और काफी आसान सा क्वेश्चन है दोस्तों। तो फटाफट जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इस बार का गोल्डन बॉल अवार्ड किसने जीता है, गोल्डन बॉल अवार्ड किसने जीता है।
तो इस बार का गोल्डन बॉल अवार्ड किसने जीता है, ये आपका क्वेश्चन है और फटाफट इसका आंसर करके बताइए भाई किसने जीता इस बार का गोल्डन बॉल अवार्ड। तो Kylian Mbappe, Lionel Messi, Paulo Dybala और रॉबर्टो लेवांडस्की। ओके, देखते हैं अंशु रानी, चेतन, सभी का आंसर आ रहा है दोस्तों ऑप्शन बी। और इस बार का जो वर्ल्ड कप था वो लियोन मेसी का लास्ट वर्ल्ड कप था, इसके बाद उन्होंने अपनी रिटायरमेंट को डिक्लेयर कर दिया है। तो इस बार का जो गोल्डन बॉल अवार्ड जीता है वो है लियोन मेसी ने। और साथ ही साथ ध्यान रखना किलियान एम्बापे जो कि फ्रांस के हैं, इनको मिला है इस बार का गोल्डन बूट। तो गोल्डन बूट बूट अवार्ड जो मिला है वो किलियान एम्बापे को मिला है और गोल्डन बॉल जो कि बेस्ट प्लेयर को मिलता है वो मिला है इस बार लियोन मेसी को। और दोस्तों यहां पर आपसे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन CDS के एग्जाम में पूछा जा सकता है कि अब तक कितनी बार लियोन मेसी को मिला है golden ball award. So how many times, how many times golden ball award, golden ball award मिला है लियोन मेसी को। लियोन मेसी को अभी तक कितनी बार गोल्डन बॉल अवार्ड मिला है दोस्तों, ये मेरा आपसे क्वेश्चन है कि गोल्डन बॉल बॉल अवार्ड इस बार अभी तक लियोन मेसी को कितनी बार मिला है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, अंशु रानी कह रही हैं तीन बार, चेतन भी कह रहे हैं तीन। तो दोस्तों जल्दी से बताइए कि कब कब मिला है। जितने लोगों का आंसर आ रहा है तीन, तो वो आपको बताना है कब कब मिला है, कब कब मिला है ये जल्दी से बताइए कि गोल्डन बॉल अवार्ड कब कब मिला है लियोन मेसी को। लियोन मेसी को गोल्डन बॉल अवार्ड कब कब मिला है। देखो तीन आंसर नहीं है दोस्तों, करेक्ट आंसर है ऑप्शन दो। देखो दो बार मिला है, एक तो मिला है 2014 में ब्राजील में जब फीफा हुआ था, और अब मिला है 2022 में यानी कतर में। तो 2014 और 2022 में मिला है, तो 2014 और 2022। और जो नेक्स्ट फीफा है, नेक्स्ट फीफा जो होगी 2026 में, इसकी वेन्यू कहाँ है दोस्तों, इसकी वेन्यू कहाँ है? जो नेक्स्ट फीफा होने वाला है 2026 में, इसकी वेन्यू कहाँ है? 2014 और 2022 में मिला है ब्राजील में, और दूसरा हुआ है जो कतर में वहां। नेक्स्ट जो है वो नेक्स्ट फीफा 2026 कहाँ होने वाला है दोस्तों, जल्दी से कमेंट करके बताओ नेक्स्ट फीफा 2026 कहाँ होने वाला है, नेक्स्ट फीफा 2026। और दोस्तों सबसे रिक्वेस्ट है कि सेशन को एक बार लाइक और शेयर जरूर कर देना, ताकि जो भी आपके भाई बंधु जो डिफेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो सारे इस सेशन को ज्वाइन कर सकें। तो ये बताओ कि भाई जो नेक्स्ट फीफा 2026 है वो कहाँ होने वाला है, ओके, अमेरिका देखो तीन कंट्रीज इसको होस्ट करेंगी, ध्यान रखना तीन कंट्रीज होस्ट कर रही हैं। एक तो यूएस कर रहा है, कनाडा, मेक्सिको। तो यूएस, कनाडा और मेक्सिको तीनों तीनों कंट्री मिलकर के होस्ट कर रही हैं। तो ये मत कह देना कि सिर्फ अमेरिका कर रहा है, तीन कंट्रीज होस्ट करेंगी, यूएस, कनाडा और मेक्सिको। तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, जो कि लियोन मेसी को मिला है गोल्डन बॉल अवार्ड, जो बेस्ट प्लेयर को मिलता है। गोल्डन बूट मिला है किलियान एम्बापे को। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी। और अर्जेंटीना ने अभी तक जीता इस ट्रॉफी को 1986 में, 1978 में। और ध्यान रखना कि गोल्डन बॉल जो फीफा का मिला है इस बार को लियोन मेसी ऑफ अर्जेंटीना को मिला है। और किलियान एम्बापे जो फ्रांस के हैं इनको मिला है गोल्डन बूट अवार्ड। तो गोल्डन बूट जो किलियान एम्बापे फ्रांस के और गोल्डन बॉल लियोन मेसी जो हैं अर्जेंटीना के। तो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं कि which of the following days is celebrated as international migrant day. तो किस दिन को इंटरनेशनल माइग्रेंट डे के रूप में भी सेलिब्रेट करते हैं? ऑप्शन हैं आपके 15 दिसंबर, 18 दिसंबर, 20 दिसंबर, 22 दिसंबर। तो इंटरनेशनल माइग्रेंट डे यानी प्रवा अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस किस दिन को मनाया जाता है? 15 दिसंबर, 18 दिसंबर, 28 दिसंबर, 22 दिसंबर। तो इंटरनेशनल माइग्रेंट डे मनाते हैं कब? इंटरनेशनल माइग्रेंट डे कब मनाते हैं दोस्तों? फटाफट से आंसर करो, इतना टाइम आपको डिफेंस एग्जाम नहीं देगी। देखो इंटरनेशनल माइग्रेंट डे, माइग्रेंट का मतलब होता है प्रवासी जो एक जगह से दूसरी जगह पर जाता है। तो इंटरनेशनल माइग्रेंट डे मनाते हैं एटीन्थ ऑफ द December. तो इंटरनेशनल माइग्रेंट डे मनाया जाता है एटीन्थ ऑफ द December. तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, 18 दिसंबर को मनाते हैं international migrant day. Correct answer होगा ऑप्शन बी एटीन्थ दिसंबर। तो ध्यान रखना 18 दिसंबर को मनाते हैं इंटरनेशनल माइग्रेंट डे। यहां पर भी डेट्स क्लियर है। Globalization in advance of the communication and transported greatly increase the number of people who have desired the capacity to move one place to another place. तो माइग्रेंट का मतलब ही होता है प्रवासी जो एक जगह से दूसरी जगह जाता है। तो जब से ग्लोबलाइजेशन बढ़ा है, जब से मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन बढ़ा है और जब से कम्युनिकेशन मीडियम बढ़ा है, तब से नंबर ऑफ पीपल जो माइग्रेट करते हैं from one place to another वो भी इंक्रीज हुआ है। तो नंबर ऑफ पीपल जो माइग्रेट करते हैं वन प्लेस टू अनदर वो भी माइग्रेट हुआ है। तो इंटरनेशनल माइग्रेंट डे मनाते हैं एटीन्थ ऑफ द December, eighteenth of the December को मनाते हैं। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी। इसके बाद which of the following team has won F I H women nation cup 2022। से मैंने आपको Current Affairs में भी पढ़ाया है कि किस टीम ने जीता है F I H women's, women's nation cup 2022। F I H women's nation cup 2022 किस कंट्री ने जीता है? और आपके ऑप्शंस हैं Spain, Netherland, India, Australia. Spain, Netherland, India, Australia, इन चारों में से किस कंट्री ने F I H women nation cup जीता है? जल्दी से कमेंट करके दोस्तों आंसर बताइए, फिर अगले क्वेश्चन पे मूव करेंगे। और आपको आंसर करना है फटाफट, इतना टाइम आपको डिफेंस एग्जाम नहीं देगी आंसर करने के लिए, ना तो इतना टाइम CDS में मिलेगा ना इतना टाइम AFCAT में मिलेगा। फटाफट से आंसर करो दोस्तों। तो भाई चेतन का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, चेतन कह रहे हैं इंडिया, अंशु रानी कह रही है इंडिया। तो फटाफट से दोस्तों इस सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर देना ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स तक ये सेशन पहुंच सके। ओके, मौली तिवारी का भी आंसर आ रहा है ऑप्शन सी यानी इंडिया, और करेक्ट आंसर भी है दोस्तों इंडिया। अब देखो इंडिया ने हराया किसे, तो इंडिया ने हराया है स्पेन को। तो इंडिया ने हराया है डिफीटेड स्पेन को, और कितने गोल से हराया है? तो ध्यान रखना इंडिया ने स्पेन को हराया है 2-1 से, यानी इंडिया ने 2 गोल किया, स्पेन ने दो गो, एक गोल किया। और ध्यान रखना इस, इस इवेंट की जो वेन्यू थी वो भी थी स्पेन में, तो ये इवेंट हुआ था स्पेन में और स्पेन को ही हराया। तो जो हमारे ओपोनेंट हैं उनको घर में हराने का मजा ही कुछ और है। तो जैसे जो आपके हार की तैयारी कर रहे हैं और उसी समय आप जीत जाओ तो उसका मजा ही कुछ और होता है। तो इंडिया ने हराया स्पेन को 2-1 से, और ये वेन्यू भी कहाँ थी, वो थी स्पेन में। तो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी इंडिया, और इंडिया ने हराया स्पेन को 2-1 से। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। ओके ओके, नहीं नहीं 1-0 से हराया, 2-1 से नहीं, एक मिनट इसे एक काम कर लो, एडिट कर लो, 1-0 से, 2-1 से नहीं, 1-0 से इसे हराया था, वह एक मिनट, हम्म, 1-0 से हराया था, final with 1-0 victory over Spain. और ये भी जो इवेंट हुआ था वो हुआ था स्पेन में। तो ये भी इवेंट जो हुआ वो हुआ था स्पेन में 11 से लेकर के 17 दिसंबर 2022 तक। तो 11 से 17 तक हुआ था 2022 तक। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी जो कि है इंडिया। इंडिया ने इस इवेंट को जीता था। तो करेक्ट आंसर है option C that is India.
तो आई होप यहां तक सबको क्लियर हो गया होगा। और ये सारे पिछले वीक के इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं, मैक्सिमम हमने क्लास में ऑलरेडी अपने डिस्कस कर रखे हैं, तो यहां पर आपको गलत, गलत होने की संभावना मिनिमम होनी चाहिए। इसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर आते हैं कि who among the following person has authored the book Light We Carry Overcoming the Uncertain Time. Light We Carry Overcoming the Uncertain Time ये बुक किसने लिखा है या किसका ऑथर्ड बुक है? ऑप्शंस हैं Michelle Obama, Joseph Stalin, Barack Obama और जॉर्ज ऑरवेल। तो किस पर्सन ने इस बुक को लिखा है जिसका नाम है Light We Carry Overcoming the Uncertain Times? Light We Carry Overcoming the Uncertain Times ये बुक किसने लिखा है? फटाफट करके आंसर देंगे, जल्दी से आंसर दो भाई, फिर चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके, देखते हैं भाई ये बुक किसने लिखा है। तो विनायक कह रहे हैं सी, ओके। चेतन रोहित का आंसर आ रहा है, अंशु रानी भी कह रही है option A. So Light We Carry Overcoming the Uncertain Time ये लिखा हुआ है मिशेल ओबामा का, और Michelle Obama she is the spouse of Barack Obama. अब बराक ओबामा जो थे वो फॉर्मर यूएस के प्रेसिडेंट थे, और आपको आंसर बताना है कि एक किताब, ये किताब किसने लिखी है, Dreams from my father. So एक बहुत ही फेमस बुक है जिसका नाम है ड्रीम्स फ्रॉम माय फादर। ये बुक किसने लिखा है? तो ड्रीम्स फ्रॉम माय फादर ये बुक लिखा किसने है? ड्रीम्स फ्रॉम माय फादर ये बुक लिखा है किसने? तो Light We Carry Overcoming the Uncertain Times ये तो लिखा हुआ है आपका मिशेल ओबामा का। Dreams from my father, Dreams from my father भी एक बहुत फेमस बुक है, या फिर अ प्रॉमिसिंग लैंड भी उन्हीं पर्सन ने लिखी है। तो किसकी ये बुक है, ड्रीम्स फ्रॉम माय फादर और अ प्रॉमिस्ड लैंड, ये बुक किसने लिखा है? ये दोनों ऐसे पर्सन हैं जो ऑप्शन में भी हैं, और अ प्रॉमिस्ड लैंड ये दोनों बुक लिखा है बराक ओबामा ने। तो ये दोनों book a promised land and Dreams from my father ये लिखा है बराक ओबामा ने। तो Dreams from my father a promised land ये लिखा हुआ है बराक ओबामा का, और इनकी जो मिसेज हैं मिशेल ओबामा, उन्होंने लिखा है लाइट वी कैरी। तो उन्होंने लिखा है लाइट वी कैरी। तो करेक्ट आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन ए। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन ए, मिशेल ओबामा ने लिखा है Light We Carry Overcoming the Uncertain Times.
तो ये लिखा हुआ है मिशेल ओबामा का light we carry overcoming the uncertain times, written by Michelle Obama. She was the former first lady of USA. चलो दोस्तों नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पर आते हैं कि which what is the rank of India in global food security index report 2022। So global food security index report 2022 में इंडिया का रैंक क्या है? ऑप्शन है 60th रैंक, 68th रैंक, 72 और 75th। सो इंडिया की रैंकिंग क्या है ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स 2022 में? तो ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स 2022 में इंडिया की रैंकिंग आपको बतानी है 60, 68, 72 और 75th। ओके देखते हैं, लेट्स सी। चेतन कह रहे हैं 75, ओके मुद्दसिर कह रहे हैं ऑप्शन बी, अंशु रानी भी कह रही हैं 75th। ओके मुद्दस मुद्दैया का आंसर आ रहा है बिल्कुल सही, दैट इज 68। तो ये जो रैंकिंग है दोस्तों इंडिया की वो है 68। और इसे global food security index report को जिसने पब्लिश किया था वो एक ब्रिटिश वीकली है, एक ब्रिटिश वीकली न्यूज़पेपर है जिसका नाम है इकोनॉमिस्ट, जिसका नाम है इकोनॉमिस्ट, इसने किया था पब्लिश। साथ ही साथ ध्यान रखना कि अफ्रीका में एक कंट्री है जिसका नाम है ट्यूनीशिया। ट्यूनीशिया ने, ये एक ऐसी कंट्री है जो अपने आप में बन गई है कि जिसके पास कम से कम अपना फूड सिक्योरिटी है। So most food secure nation, most food secure nation बन गई है अफ्रीका की। तो पहले था साउथ अफ्रीका, अर्लियर था साउथ अफ्रीका, अब बन गई है ट्यूनीशिया। और इंडिया की जो कि रैंकिंग आई है वो है 68। तो इंडिया की रैंकिंग जो है दोस्तों वो है 68th रैंकिंग। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी जो कि है 68th रैंकिंग। और इसको पब्लिश किया था एक ब्रिटिश वीकली है जिसका नाम है इकोनॉमिस्ट, उसने पब्लिश किया। और जो अफ्रीका जिसमें बहुत ज्यादा भुखमरी है, फूड सिक्योरिटी की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है, तो वहां की एक कंट्री है ट्यूनीशिया जिसकी कैपिटल है ट्यूनिस, और उसको मिला है most food secured nation of Africa का अवार्ड। तो most food secured nation of Africa का अवार्ड मिला है ट्यूनीशिया को, जो पहले मिला हुआ था साउथ अफ्रीका को। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी जो कि है इंडिया की रैंक 68।
तो इंडिया की रैंक है सिक्सटी एट्थ और इसे रिलीज किया था किसने? तो एक ब्रिटिश वीकली है जिसका नाम है द इकोनॉमिस्ट। और साउथ अफ्रीका को पछाड़ा ट्यूनिशिया ने to become the most food secure country in African continent. So option जो है, ऑप्शन बी जो होगा वो करेक्ट होगा, ऑप्शन बी जो होगा वो करेक्ट है, यानी इंडिया की रैंकिंग है sixty eighth. Last is Afghanistan, definitely last is Afghanistan. तो इसमें जो लास्ट रैंकिंग मिली है वो मिली है अफगानिस्तान को। डेफिनेटली मुद्दैया करेक्ट आंसर है, last ranking is of Afghanistan. तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी जो कि है इंडिया की रैंक है सिक्सटी एट्थ। चलो दोस्तों नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पर आते हैं, Surya Kiran military exercise. Very easy question, multiple times हमने डिस्कस किया है अपने डेली करंट अफेयर के सेशन में भी कि जो सूर्य किरण मिलिट्री एक्सरसाइज है वो सिक्सटीन्थ एडिशन हो रहा है, किस कंट्री के बीच का है? तो जो सिक्सटीन्थ एडिशन का सूर्य किरण मिलिट्री एक्सरसाइज है किन कंट्रीज के बीच में है? इंडिया और Bangladesh, Indian navy, Indonesian navy, Indian army, Nepal army, Indian air force, Royal Australian air force. तो ये बताओ कि सूर्य किरण मिलिट्री एक्सरसाइज किन दो कंट्रीज के बीच में हो रहा है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है और उम्मीद करता हूं कि सारों को इसका आंसर पता होना चाहिए। इसमें तो बिल्कुल कोई शक नहीं है, हम लोगों ने डेली करंट अफेयर्स में और प्लस डिफेंस जो करंट अफेयर्स हमारा सैटरडे के सैटरडे होता है उसमें भी हमने डिस्कस किया है। बिल्कुल सही, सारे दोस्तों का आंसर एकदम सही आ रहा है जो कि है इंडियन आर्मी और नेपाली आर्मी। और ये जो ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज का जो वेन्यू है वो है साजी हांडी और ये है नेपाल में। और इसमें इंडियन आर्मी की तरफ से five Gorkha regiment, five Gorkha regiment participate कर रही है। और इस ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज का जो पर्पस है, पर्पस बहुत सिंपल है, वो है counter insurgency plus jungle warfare. Counter insurgency और जंगल वॉरफेयर को प्रैक्टिस करना। और काउंटर इंसर्जेंसी को कहते हैं आतंकवाद निरोधी अभियान, जिसमें जब कोई टेररिस्ट अटैक होता है तो उस कंडीशन में आपको किस तरीके से उन टेररिस्ट को न्यूट्रलाइज करना है, किस तरीके से उन टेररिस्ट को खत्म करना है, वो प्रैक्टिस होता है। और जंगल वॉरफेयर में होता है जब जंगल की लड़ाई होती है, यानी जो हाइड एंड सीक वॉर, जिसको आप गुरिल्ला वॉरफेयर भी कहते हैं, तो वो प्रैक्टिस किया जाता है आपका जंगल वॉरफेयर में। तो करेक्ट आंसर है वो है आपका इंडिया और नेपाल आर्मी के बीच में सूर्य किरण सिक्सटीन्थ मिलिट्री एक्सरसाइज हो रही है और ये हो रहा है साजी हांडी जो कि है नेपाल में। तो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों क्या, वो है इंडियन आर्मी और नेपाल आर्मी के बीच में। और इंडियन आर्मी की तरफ से जो रेजिमेंट पार्टिसिपेट करेगी वो गुरखा पार्टिसिपेट करेगी।
तो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी। और जितने भी दोस्त हमारे साथ सेशन में लाइव हो चुके हैं, फटाफट से दोस्तों सेशन को एक बार लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए ताकि मेरी टीम भी मोटिवेट रहे और मैं भी आपके लिए मोटिवेट रहूं कि इस तरीके के मल्टीपल सेशंस आपके लिए जो एग्जाम ओरिएंटेड हों वो लेकर के आऊं। चलो देखो, यहां पर जो नेपाल आर्मी बैटल स्कूल में हुआ था सालजी हांडी, जो कि नेपाल में है, और सूर्य किरण का सिक्सटींथ एक्सरसाइज है। और यहां पर जो फाइलेटरल रिलेशन को बूस्ट करना है, मेन पर्पस है counter insurgency and jungle warfare को प्रमोट करना। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, जो कि है इंडियन आर्मी और नेपाल आर्मी के बीच की। इंडियन आर्मी और नेपाल आर्मी के बीच में ये ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है सूर्य किरण सिक्सटींथ, ये सिक्सटींथ एडिशन है उसका। चलो काजिंद 2022 किन दो कंट्रीज के बीच में है? बहुत आसान सा क्वेश्चन है, देखते हैं कितने दोस्त हमारे सही बताते हैं कि जो काजिंद ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है वो किन दो कंट्रीज के बीच में है। और देखते हैं आपका ऑप्शन क्या है। इन, ये सॉरी काजिंद मिलिट्री एक्सरसाइज कहां हो रहा है? देहरादून में, अलमाटी में, उमरोई में और अस्ताना में। कहां हो रहा है ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज काजिंद, जो सिक्स्थ एडिशन है? जल्दी से बताओ कि ये इवेंट हो कहां रहा है, यानी जो ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है इसकी वेन्यू कहां है? ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है इसकी वेन्यू कहां है? देखते हैं भाई कहां हो रहा है। Correct answer Kazakhstan and India बिल्कुल सही है। ओके, विनायक कह रहे हैं ऑप्शन ए, then Bhanu Bhaudeep Akbari का आंसर ए है। भाई ए और सी के बीच में स्टूडेंट्स हैं कंफ्यूज्ड कि ए होगा या सी होगा, तो हर चीजें देहरादून में तो हो नहीं सकती। इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, उमरोई मेघालय। उमरोई मेघालय में हो रहा है। Very good Mauli Tiwari, correct answer है उमरोई मेघालय। अब ध्यान रखना कि जो काजिंद है 2022, ये एक ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया एंड कजाकिस्तान, जो कि एक सेंट्रल एशियन कंट्री है, सेंट्रल एशिया में है, एक सेंट्रल एशियन कंट्री इन दोनों के बीच में हो रहा है। और इंडियन आर्मी की तरफ से, इंडियन आर्मी की तरफ से 11 गोरखा राइफल, 11 गोरखा राइफल पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो इंडियन आर्मी की तरफ से 11 गोरखा राइफल इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं और ये हो रही है मेघालय में। अस्ताना जो है दोस्तों ये कैपिटल है कजाकिस्तान की, कजाकिस्तान की जो कैपिटल है वो है अस्ताना। और ध्यान रखना, पहले इसकी कैपिटल का नाम था नूर सुल्तान, पहले अस्ताना थी, बाद में बनाया गया नूर सुल्तान, दोबारा से अस्ताना कर दिया गया। तो करेक्ट आंसर है उमरोई, जो कि है मेघालय में। यहीं पर हो रहा है Kazind joint military exercise between India and Kazakhstan. और देहरादून में जो दो बड़ी फेमस इंडियन अकेडमीज हैं, एक तो इंडियन मिलिट्री एकेडमी है जो आप जानते हैं, और दूसरा है Indira Gandhi national forest academy. और यहां पर जो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस ऑफिसर्स की करवाई जाती है ट्रेनिंग, तो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के ऑफिसर्स की जो ट्रेनिंग कराई जाती है वो होती है देहरादून में, जिस और ट्रेनिंग एकेडमी का नाम है Indira Gandhi national forest academy. तो देहरादून में सिर्फ इंडियन मिलिट्री एकेडमी के साथ साथ एक दूसरी भी ट्रेनिंग एकेडमी है जिसका नाम है Indira Gandhi national forest academy, और जहां इंडियन फॉरेस्ट सर्विस ऑफिसर्स की ट्रेनिंग कराई जाती है। तो जो भारतीय वन सेवा के अधिकारी होते हैं उनकी भी ट्रेनिंग होती है देहरादून में, जिसका नाम है Indira Gandhi national forest academy. तो इसे भी आप साथ ही साथ नोट कर लेना, क्योंकि एग्जाम में कई बार पूछा जा सकता है। तो इंडियन मिलिट्री एकेडमी के साथ साथ Indira Gandhi national forest academy ये भी आपका है देहरादून में। तो इन दोनों पॉइंट को नोट कर लेना दोस्तों, एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जा सकता है। तो अब आ जाएंगे अगले क्वेश्चन पर, और मैंने देखा है कि अभी तक आपका जो आंसर देने का जो स्पीड है वो काफी धीरे धीरे इंप्रूव हो रहा है और आंसर भी सही आ रहे हैं। नहीं नहीं, ये डीएफओ नहीं हो, ये डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर से इनका अपॉइंटमेंट शुरू होता है, इनकी पोस्टिंग स्टार्ट होती है। तो ये इंडियन फॉरेन फॉरेस्ट सर्विस के ऑफिसर्स होते हैं, आईएफओएस होते हैं। तो ध्यान रखना ये स्टार्ट हुआ है उमरोई में, और इसमें 11 गोरखा राइफल्स के जो जवान हैं इंडियन आर्मी की तरफ से वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर आते हैं कि which of the following nation has been removed from the United Nation women right group. तो United Nation women right group से किस कंट्री को सस्पेंड कर दिया गया है? किस कंट्री को सस्पेंड कर दिया गया है? India United Nation women's rights group. ये भी न्यूज़पेपर में था और मैंने इस Current Affairs को आपको करवाया भी था वन लाइनर में कि which of the following countries has been removed from the United Nations women rights group, Syria, Ukraine, Iraq और ईरान।
तो देखते हैं भाई क्या करेक्ट आंसर है। राखी का आंसर आ रहा है ऑप्शन डी, शशि कौशल कह रहे हैं D, India Iran after hijab protest, बहुत अच्छा मौली तिवारी। सो देखो दोस्तों जो करेक्ट आंसर है वो है ईरान, और ईरान की जो कैपिटल है वो है तेहरान। और ध्यान रखना कि ये जो हिजाब प्रोटेस्ट के लिए इनको फिर सस्पेंड कर दिया गया था आफ्टर हिजाब प्रोटेस्ट। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी जो कि है ईरान। और यहां पर बाकी जो उनका टर्म था फ्रॉम 2022 टू 2026 इनको कर दिया गया suspend from the membership of with immediate effect. With immediate effect का मतलब होता है तत्काल प्रभाव से उनका मेंबरशिप कैंसिल कर दिया गया हिजाब प्रोटेस्ट के, हिजाब प्रोटेस्ट को लेकर। तो करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन डी जो कि है ईरान। और सीरिया तो हमेशा से न्यूज में रहता है because of the civil war. Ukraine के जो प्राइम मिनिस्टर, जो प्रेसिडेंट हैं उनको मिला है Times person of the year award 2022 भी। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी जो कि है Iran. So yes against America. Next is कि what is the theme of Vijay Diwas 2022। तो विजय दिवस 2022 का थीम क्या था? Run for soldiers with soldiers, remember rejoice renew, remember the supreme sacrifice, soldiers is a symbol of pride. तो क्या थीम था विजय दिवस 2022 का? विजय दिवस 2022 का दोस्तों थीम क्या था? थीम ऑफ विजय दिवस। और विजय दिवस भाई बांग्लादेश का लिबरेशन डे भी है और ये इंडियन आर्मी के लिए बहुत ही ऐतिहासिक दिन है। विजय दिवस 2022 का थीम पूछा जा रहा है कि थीम क्या था। तो दोस्तों जल्दी से कमेंट करके आंसर करो, देखते हैं विजय का आंसर क्या रहा है। ओके, विनय कह रहे हैं 2000 ए कह रहे हैं, मौली तिवारी का आंसर आ रहा है ऑप्शन बी, अंशु रानी, आशु रानी का भी आंसर आ रहा है ऑप्शन बी। ध्यान रखना दोस्तों, सबसे पहले विजय दिवस जो मनाते हैं वो 16 दिसंबर को मनाते हैं और 16 दिसंबर 1971 को इंडियन आर्मी ने, इंडियन आर्मी के सामने पाकिस्तानी आर्मी ने, पाकिस्तानी आर्मी ने किया था सरेंडर। अराउंड 93,000 पाकिस्तानी या 96,000 पाकिस्तानी आर्मी ने सरेंडर किया था। तो इसी वजह से मनाते हैं विजय दिवस। और 1971 में ही एक नई कंट्री बन करके आई थी जिसका नाम था बांग्लादेश, जिसको अर्लियर कहते थे ईस्ट पाकिस्तान।
अर्लियर कहते थे ईस्ट पाकिस्तान। और इसका जो थीम है, जो थीम है 2022 का, वो है run for the soldiers with the soldier, run for the soldier with soldier. तो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए। और 1971 में ही पाकिस्तानी आर्मी ने सरेंडर किया था इंडियन आर्मी के सामने, और इंडियन आर्मी के साइड थे लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा और पाकिस्तानी आर्मी के साइड से लेफ्टिनेंट जनरल नियाजी थे। तो उन्होंने जो अपनी pistol as a symbol of surrender रखी थी बिफोर इंडियन आर्मी, वो आज भी इंडियन मिलिट्री एकेडमी के म्यूजियम में रखा हुआ है और कई बार उसको अटेम्प्ट हो चुका है उस पिस्टल को चोरी करने के लिए। ठीक है, 26 जुलाई 1999 ये विजय दिवस है कारगिल का। तो जो 26 जुलाई का विजय दिवस है दोस्तों वो है कारगिल का, जिसमें हमने फिर पाकिस्तान को पीटा था और 1971 में भी पीटा था। तो कुल मिलाकर के पाकिस्तान हमेशा इंडिया से पिटता ही रहा है, लेकिन अपनी हरकतों से बाज आता नहीं है। तो 26 जुलाई को जो विजय दिवस है वो कारगिल वाला है, जिसमें हमने ऑपरेशन विजय चलाया और फिर सारे पाकिस्तानियों को जो हमारे बंकर्स में खाली पड़े बंकर्स में बैठ गए थे और वहां से फायरिंग कर रहे थे, वहां वहां से मारकर दोबारा उनको एलओसी के पीछे फेंक दिया। तो विजय दिवस जो है वो एक तो विजय दिवस आपका बांग्लादेश लिबरेशन वॉर है और एक विजय दिवस है जो कारगिल वॉर के उपलक्ष्य में या कारगिल वॉर की हिस्ट्री को कोमेमोरेट करने के लिए मनाते हैं। 1971 में पीटा, 1965 में पीटा, 71 में पीटा, 99 में पीटा, तो हमेशा बेचारा पिटता ही रहता है। ये भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आता और हम भी पीटने से बाज नहीं आते। तो कुल मिलाकर के है run for the soldiers with soldiers. और 1971 में ही एक नई कंट्री बन करके आती है जिसका नाम है बांग्लादेश, और शेख मुजीबुर रहमान उसके पहले प्रेसिडेंट बनते हैं, तो इसीलिए इसको कहा जाता, इनको बंग बंधु भी कहा जाता है। तो करेक्ट आंसर है run for the soldiers with soldiers. अच्छा, बहुत ही बताऊंगा कि वैट की प्रिपरेशन कैसे करें, वर्ड एसोसिएशन टेस्ट की। देखो वर्ड एसोसिएशन टेस्ट में सिंपल सिंपल वर्ड बनाना है, बहुत टेढ़ा वर्ड मत बना देना है कि उनको भी खोजना पड़े। और कभी भी आइडियोलॉजिकल वर्ड्स नहीं बनाते, जैसे रेस्पेक्ट है तो one should respect our elders ऐसा नहीं बनाते, Indian should respect our national flag इस टाइप से बनाते, शुड शैल वर्ल्ड इन सब वर्ड का यूज नहीं करते। So uniform generates the respect for the soldiers. हाँ, वो हम लोग डिस्कस करेंगे कि वर्ड एसोसिएशन, ये SSB की जब क्लासेस होंगी वहां बताऊंगा, क्योंकि खुद भी रिकमेंडेड कैंडिडेट में रहा हूं 34 SSB इलाहाबाद से, तो बताऊंगा कि वर्ड एसोसिएशन टेस्ट किस तरीके से हैंडल किया जाता है। जीके को प्रिपेयर कैसे करना है, अंशु रानी इसका वीडियो मैंने कल ही लिया है कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होने चाहिए प्रिपरेशन के, कल का वीडियो जरूर देख लेना।
तो दोस्तों करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। और ध्यान रखना कि ऑप्शन ए का जो इवेंट है run for the soldiers with soldiers to strengthen the bond between Indian army and youth. Indian army और यूथ के बीच में जो बॉन्ड को स्ट्रॉन्ग करने के लिए ये एक ऑपरेशन था, ये एक इवेंट था जिसका नाम है run for the soldiers with soldiers. और विजय दिवस मनाया जाता है नाइनटीन सेवेंटी सिक्सटीन दिसंबर को 1971 वॉर के कमेमोरेट करने के लिए। तो यहां पर ध्यान रखना कि 1971 में भी हमने पीटा, फिर 1999 में भी पीटा। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों option A, run for the soldiers with soldiers, ताकि इंडियन आर्मी और इंडियन यूथ के बीच का जो कनेक्शन है वो बन सके। चलो दोस्तों अगले क्वेश्चन पर आते हैं और देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन क्या है कि which of the following ships was commission on commission to Indian Navy on the eve of Goa Liberation Day 2022। So Goa Liberation Day के अवसर पर किस इंडियन नेवी के शिप को कमीशन किया गया? ऑप्शन है आईएनएस मार्मुगांव, आईएनएस डेक्कन, आईएनएस पंजिम और आईएनएस कोच्चि। तो किसे गोवा लिबरेशन डे के इवेंट पर कमीशन किया गया? तो देखते हैं क्या आंसर है। शाहिल कौशल का आ रहा है आईएनएस मार्मुगांव, चेतन रोहित कह रहे हैं ऑप्शन ए, राखी का भी आंसर आ रहा है ऑप्शन ए। तो चलिए इस बार सभी के आंसर बिल्कुल आ रहे हैं करेक्ट, और करेक्ट आंसर है दोस्तों आईएनएस मार्मुगांव। और ध्यान रखना कि जो गोवा लिबरेशन डे मनाते हैं वो मनाते हैं कौन से दिन को? तो 19 दिसंबर को मनाते हैं, 19 दिसंबर को। तो 19 दिसंबर को गोवा लिबरेशन डे मनता है, लेकिन इसको इनॉग्रेट 18 तारीख 18 को ही कर दिया गया था by our defence minister Rajnath Singh. और जो गोवा था वो पहले पोर्चुगीज कॉलोनी थी और इन्होंने इंडिया को वेकेट किया था 1961 में। तो जो पोर्चुगीज थे वो, वो इंडिया आए, first to come and last to go, आ गए थे 1498 में ही और इंडिया से गए 1961 में। तो आ चुके थे 1498 में और इंडिया से गए 1961 में। तो कुल मिला के आईएनएस मार्मुगांव को कमीशन किया गया। तो आईएनएस मार्मुगांव को कमीशन किया गया है on the Goa Liberation Day. Goa Liberation Day मनाते हैं नाइनटीन्थ ऑफ द दिसंबर, और गोवा लिबरेशन डे जिसमें पोर्चुगीज से गोवा को हमने लिबरेट किया था। हम्म। फ्रेंच कॉलोनी, देखो Puducherry was the French colony. So Puducherry दोस्तों that was French colony.
Puducherry that was the French colony, और जो गोवा था वो पोर्चुगीज, गोवा, दमन एंड दीव, ये सब पोर्चुगीज कॉलोनी हुआ करती थी। तो ये कॉलोनीज थी पोर्चुगीज की। तो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों आईएनएस मार्मुगाओ। और आईएनएस मार्मुगाओ जो है वो स्टील्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है, यानी जो भी छुपे हुए मिसाइल होते हैं उनको स्टील्थ मिसाइल कहते हैं, उनका डिस्ट्रॉयर है आईएनएस मार्मुगाओ, जिसको कमीशन किया था रक्षा मंत्री ने श्री राजनाथ सिंह ने एट नेवल डॉकयार्ड मुंबई और 19 दिसंबर 2022। तो 19 दिसंबर को इसको कमीशन किया था हमारे राजनाथ सिंह ने, जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, और एडमिरल आर हरि कुमार भी प्रेजेंट थे, यानी जो चीफ ऑफ नेवल स्टाफ थे वो भी प्रेजेंट थे, और डिफेंस मिनिस्टर ने इसको इनॉग्रेट किया आईएनएस मार्मुगाओ को, और ये गोवा लिबरेशन डे पर इंट्रोड्यूस किया गया। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों option A, that is INS Mormugao. इसके बाद नेक्स्ट आते हैं कि which of the following day is celebrated as the national conservation energy day. So national conservation energy day कौन से दिन को मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं आपके 10 दिसंबर, 12 दिसंबर, 14 दिसंबर और 16 दिसंबर। सो, किस दिन मनाते हैं national energy conservation day? National energy conservation day दोस्तों कब मनाते हैं? फटाफट से आंसर करो और देखते हैं कितनों का आंसर करेक्ट आता है। देखो डेज एंड डेट्स वाला क्वेश्चन होता है ना, एनडीए CDS का बड़ा फेवरेट क्वेश्चन है, और कई बार एयरफोर्स कॉमन एडमिशन टेस्ट में भी आपको डेज एंड डेट से रिलेटेड क्वेश्चंस मिल जाते हैं। ओके, देखते हैं साहिल कौशल का आंसर आ रहा है फोर्टीन्थ। ओके, अंशु रानी, आशु रानी का आंसर आ रहा है टेंथ। ओके, देखते हैं कुछ अल, अलग बाकी मुद्द मुद्दैया का आंसर आ रहा है ऑप्शन सी। ओके, मिस्ट्री का भी आंसर आ रहा है ऑप्शन सी, और ऑप्शन सी है दोस्तों फोर्टीन्थ दिसंबर। तो करेक्ट आंसर भी मन होता है फोर्टीन्थ दिसंबर। और इंटरनेशनल कंजर्वेशन एनर्जी डे जिसमें हम रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी को प्रमोट करते हैं, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, और option C that is fourteen December. और यहां पर bureau of energy efficiency to create awareness about limiting energy loss, यानी इसमें हम अवेयरनेस क्रिएट करते हैं ताकि हम एनर्जी लॉस को ना करें। एनर्जी लॉस से मेरा मतलब है कि मान लीजिए आप किसी रूम से बाहर निकल गए, आपने उसके लाइट्स और फैंस ऑफ नहीं किए, वो रनिंग कंडीशन में है, तो वो हमारा एनर्जी लॉस है। So good afternoon GSR Pujitha, and this is the session for all examination. So defence के साथ साथ सारे एग्जामिनेशन के लिए ये इक्वली इंपॉर्टेंट सेशन है। तो डिफेंस के साथ साथ सारे एग्जामिनेशन के लिए, बिकॉज सारे एग्जामिनेशन का Current Affairs तो सेम ही होता है, तो डिफेंस में थोड़ा हम एक्सटेंसिव पढ़ते हैं तो और ज्यादा आपके लिए फायदा हो सकता है। तो करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन सी।
नेक्स्ट पर आते हैं कि who among the following person was named PETA person of the year 2002 by PETA. So PETA के द्वारा, that is people for ethical treatment of animals, इसका 2002 का अवार्ड किसे दिया गया है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों, ये हम लोगों ने करवा भी रखा है। तो ये बता दो कि इस बार PETA person of the year 2022 किसे दिया गया है? तो PETA person of the year 2002 इस बार दिया गया है दबंग गर्ल को, यानी none other than Sonakshi Sinha. Sonakshi Sinha को दिया गया है। और 2001 का जो अवार्ड दिया गया था पेटा, 2021 का जो person of the year award दिया गया था वो दिया गया था आलिया भट्ट को, आलिया भट्ट को। और इनको स्पेशली दिया गया था for rescue of the cat and dog. तो कैट और डॉग के रेस्क्यू प्रोग्राम्स के लिए इनको दिया गया। और ध्यान रखना जो पेटा है उसका जो हेड ऑफिस है वो है नॉर्फलॉक में, जो कि है वर्जीनिया यूएसए में। तो जो पेटा का हेडक्वार्टर है वो वर्जीनिया यूएसए में है, नॉर्फलॉक में। 2021 का दिया गया था, वो दिया गया था आलिया भट्ट को। तो ये ध्यान रखना, आलिया भट्ट को 2021 का मिला और 2022 का दिया गया सोनाक्षी सिन्हा को। और सोनाक्षी सिन्हा ने ज्यादातर जो कैट और डॉग्स के रेस्क्यू के लिए बहुत सारे कैंपेन्स और अवेयरनेस प्रोग्राम को में पार्टिसिपेट किया है। और पेटा का हेड ऑफिस पूछ सकते हैं तो नॉर्फलॉक वर्जीनिया यूएस में है। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों option C, that is none other than Sonakshi Sinha, daughter of Shatrughan Sinha, और दबंग गर्ल के नाम से फेमस हैं। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। तो सोनाक्षी सिन्हा को PETA of the year award दिया गया है फॉर एनिमल वेलफेयर, स्पेशली इसमें कैट और डॉग्स के लिए। और एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है to celebrate the Indian action of the actresses for saving animal lives. तो इस बार दिया गया सोनाक्षी सिन्हा को पेटा इंडिया 2022। बहुत आसान सा और बहुत इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन पर आते हैं कि आयरलैंड के प्राइम मिनिस्टर, इंडियन ओरिजिन के एक आयरलैंड के प्राइम मिनिस्टर हैं, किसे बनाया गया है इंडियन ओरिजिन का आयरिश प्राइम मिनिस्टर? जल्दी से आंसर करो। ऑप्शन है Leo Varadkar, Leo Varadkar, Michael Martin, Enda Kenny और ब्रायन कोवेन। तो आयरलैंड का न्यू प्राइम मिनिस्टर किसे बनाया गया है जो कि एक इंडियन ओरिजिन के भी हैं?
आयरलैंड का न्यू प्राइम मिनिस्टर जो इंडियन ओरिजिन का है। ओके देखते हैं, मुद्दैया B A is option A, mystery का आंसर आ रहा है ऑप्शन ए। ओके मिस्ट्री बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। दोस्तों फटाफट आंसर करो भाई, डिफेंस में जा रहा हूं, इतना लेट बर्दाश्त नहीं है। तो ध्यान रखना करेक्ट आंसर है लियो वराडकर। और ध्यान रखना कि आयरलैंड, आयरलैंड की जो कैपिटल है वो है डबलिन। आयरलैंड की कैपिटल है दोस्तों डबलिन। और यहां ध्यान रखना कि आयरलैंड से भी हमने बहुत सारी चीजें अपने कॉन्स्टिट्यूशन में ली हैं, जैसे for example election of the president, directive principles of state policy, nominated members of Rajya Sabha, ये सारे हमने लिए हैं आयरलैंड से। और आयरलैंड की कैपिटल है डबलिन और लियो वराडकर वहां के न्यू प्राइम मिनिस्टर हैं जो कि हैं इंडियन ओरिजिन के। तो आजकल इंडियन ओरिजिन के लोग बहुत धूम मचाए हुए हैं, चाहे वो ऋषि सुनक हो, लियो वराडकर हो, जिनको देखो उनको ही बहुत बड़ी बड़ी कंट्रीज, यूरोपियन कंट्रीज जो हम पे शासन कर रही थी, आज हमारे लोग वहां पर शासन कर रहे हैं। तो ऋषि सुनक भी बने जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर हैं, लियो वराडकर भी बने, सारे इंडियन ओरिजिन के। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों option A Leo Varadkar. Leo Varadkar और ये जो लीडर है वो फाइन गेल पार्टी के हैं, फाइन गेल पार्टी के हैं और इनको इलेक्ट किया गया है new prime minister of Ireland, Leo Varadkar. अब आ जाते हैं आर्म्ड फोर्सेस फ्लैग डे, सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाते हैं? तो सशस्त्र सेना झंडा दिवस दोस्तों कब मनाते हैं? ऑप्शन है फाइव दिसंबर, सेवन दिसंबर, नाइन दिसंबर, इलेवन दिसंबर। तो सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से कमेंट करके बताओ। सशस्त्र सेना झंडा दिवस, आर्म्ड फोर्सेस फ्लैग डे कब सेलिब्रेट करते हैं? आर्म्ड फोर्सेस फ्लैग डे कब सेलिब्रेट करते हैं? ओके चलो देखते हैं करेक्ट आंसर क्या है। मिस्ट्री कह रही है option A, okay okay so seven December. Rohit का आंसर आ रहा है ऑप्शन ए, चेतन रोहित कह रहे हैं। बाकी सारे जो स्टूडेंट्स जा रहे हैं वो जा रहे हैं ऑप्शन बी पर, यानी सेवन दिसंबर पे। तो देखो जो Indian armed forces flag day मनाते हैं वो सेवन दिसंबर को मनाते हैं और ये इसलिए मनाया जाता है to honour our veteran soldiers as well as the serving soldiers. To honour the reason है सेलिब्रेट करने का, to honour the veteran and serving soldier.
To honour the serving and the veteran soldiers, इसी पर्पस में मनाते हैं हम आर्म्ड फोर्सेस फ्लैग डे और ये मनाते हैं 7 दिसंबर को। तो करेक्ट आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन बी जो कि है 7 दिसंबर। तो आर्म्ड फोर्सेस फ्लैग डे मनाते हैं 7 दिसंबर को और आर्म्ड फोर्सेस फ्लैग डे मनाया जा रहा है 1949 से, to honour the soldiers and the veterans of Indian armed forces. तो हमारे रेगुलर सोल्जर्स और हमारे वेटरन्स दोनों को ऑनर करने के लिए ये पर्टिकुलर डे को हम सेलिब्रेट करते हैं Indian armed forces flag day के रूप में। तो करेक्ट आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन बी जो है seventh of the December armed forces flag day. Next आते हैं कि who which of the following days is celebrated as international human solidarity day. International human solidarity day to fight poverty, to inquire the reasons of poverty and to eliminate them. आप इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडारिटी डे कौन से दिन मनाते हैं? इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडारिटी डे दोस्तों जल्दी से बताओ, इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडारिटी डे राष्ट्रीय मानव एकता दिवस किस दिन मनाया जाता है? 18 दिसंबर, 20 दिसंबर, 22 दिसंबर, 23 दिसंबर। ओके, मोनिशा का आंसर आ रहा है 20, साहिल कौशल भी कह रहे हैं 20। ठीक है, चलो बताते हैं, देखते हैं ऑप्शन बी, राखी मिस्ट्री सभी का आंसर आ रहा है ऑप्शन बी। तो दोस्तों ये मनाते हैं 20 दिसंबर को, तो करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन बी यानी 20 दिसंबर को। अब मनाने का रीजन देख लो, किसे मनाते क्यों हैं, इसको मनाने का रीजन क्या है। रीजन है कि to inquire inquire the reasons of poverty and to find methods to eliminate, यानी इंक्वायर करना है reasons to fight the poverty और इनको एलिमिनेट करने के क्या रीजंस होने चाहिए कि किस वजह से हमारे वर्ल्ड में पॉवर्टी आती है और किस तरीके से हम उनको एलिमिनेट कर सकते हैं। तो इसको फाइंड आउट करने के लिए मनाते हैं इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडारिटी डे जो मनता है 20 दिसंबर को। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी जो कि है 20 दिसंबर को, और इसका रीजन है to combat poverty, proclaimed on 28 December as International Human Solidarity Day. तो गरीबी किस वजह से आती है और गरीबी को किस तरीके से हम हटा सकते हैं, इन दो रीजंस को इंक्वायर करने के लिए इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडारिटी डे मनाया जाता है। तो करेक्ट आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन बी।
नेक्स्ट आते हैं कि which of the following countries is set to host FIFA Club World Cup in 2023। FIFA Club World Cup 2023 को कौन सी कंट्री होस्ट करेगी? ये वो कंट्री है जो इस बार जो आई है फर्स्ट पोजीशन पर अर्जेंटीना है, सेकंड पोजीशन पर फ्रांस है, थर्ड पोजीशन पर क्रोएशिया है, फोर्थ पोजीशन पर यह कंट्री है फीफा वर्ल्ड कप में फोर्थ पोजीशन पर है, क्योंकि इस कंट्री को क्रोएशिया ने हरा दिया था। तो फर्स्ट पोजीशन पर तो अर्जेंटीना, सेकंड पोजीशन पे फ्रांस, थर्ड पोजीशन पे क्रोएशिया, फोर्थ पोजीशन पर यह कंट्री है। और यहां पर सेमीफाइनल्स में इसने फ्रांस के साथ खेला था, हालांकि फ्रांस से यह हार गई थी। ओके, देखते हैं correct answer Qatar, UAE, Qatar, Norway, Morocco. देखते हैं क्या आंसर होगा। वर्षा कह रही है ऑप्शन बी, then मुद्दैया बीए कह रहे हैं option D, then indigenous games, Morocco, Morocco. Okay, तो दोस्तों इसका एक करेक्ट आंसर है कि वो कंट्री जहां से एक फॉरेन ट्रैवलर इंडिया आया था जिसका नाम था इब्न बतूता। तो इब्न बतूता नाम का एक फॉरेन ट्रैवलर था, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा हिस्ट्री में कि इब्न बतूता नाम का एक फॉरेन ट्रैवलर था जो कि एक पर्टिकुलर कंट्री से इंडिया आया और वो कंट्री थी मोरक्को। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी जो कि है मोरक्को। और इस बार मोरक्को फोर्थ पोजीशन पे थी, क्योंकि जब थर्ड पोजीशन के लिए क्रोएशिया और मोरक्को के बीच में गेम हुआ तो उसमें क्रोएशिया ने मोरक्को को हरा दिया। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी मोरक्को। और यहाँ का एक बहुत ही फेमस एक मेडिवल इंडिया, मेडिवल इंडिया का ट्रैवलर था जो कि इंडिया आया, जिसका नाम था इब्न बतूता। इब्न बतूता ये आता है मेडिवल इंडिया में during the time of Muhammad bin Tughlaq 1325 to 1351। तो एमबीटी का फुल फॉर्म है दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक। तो मोहम्मद बिन तुगलक के काल में एक मेडिवल इंडिया का ट्रैवलर आया था मोरक्को से जिसका नाम था इब्न बतूता, और उसने वर्ल्ड की कई कंट्रीज को घूम रखा था, कई सारे देशों को घूम रखा था और घूमना उसकी हॉबी भी थी। इसीलिए कई बार कहा जाता है इब्न बतूता बगल में जूता। जूता का मतलब हो गया कि घूमने की उसको काफी हैबिट थी और उसने वर्ल्ड की कई कंट्रीज को घूमा था, इसलिए इसको कहते हैं इब्न बतूता बगल में जूता। और एक इब्न बतूता मॉल भी है जो कि है दुबई का सबसे बड़ा मॉल है। तो कभी भी आप यूएई में जाओगे तो वहां एक प्लेस है दुबई, दुबई में एक बहुत फेमस मॉल है जिसका नाम है इब्न बतूता मॉल, और ये भी इब्न बतूता के नाम पर ही है। तो आई होप दोस्तों यहां तक सबको क्लियर हो गया होगा। तो गुड आफ्टरनून प्रियंका, और थोड़ा सा आप लेट हैं क्योंकि ऑलमोस्ट हमने अपने सेशन को कंप्लीट कर रखा है।
क्लियर है? और मोरक्को की कैपिटल आदिस अबाबा, बिल्कुल। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी, जो कि है मोरक्को। और इसमें टोटल 32 टीम, इसमें मोरक्को को सेलेक्ट किया गया है FIFA to host 2023 Club World Cup in February, while expanded 32 team edition is set to launch in 2025। और जो फीफा 2026 होगा वो तीन कंट्रीज में होगा, यूएस, कनाडा और मैक्सिको में। और ये होगी फीफा 2026। तो फीफा 2026 होगी, वो होगी यूएस, कनाडा एंड मैक्सिको में। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों इसका ऑप्शन डी। यूएई में नहीं हुआ है, इस बार होने वाला है वो फीफा का जो क्लब वर्ल्ड कप 2023 होगा वो होगा मोरक्को में। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों option D, that is Morocco. Hmm sir when will be the offline GK class is going to start in YouTube? YouTube पर ऑफलाइन जीके क्लास कैसे स्टार्ट होगी? YouTube is an online platform, तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ही होगा। तो जैसे होगा आप एक बार डिफेंस चैनल को रेगुलरली विजिट करते रहो, वहां आपको सारे अपडेटेड इंफॉर्मेशंस मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये ऑलरेडी मैंने आपके इस वीक के सारे के सारे जो इंपॉर्टेंट Current Affairs थे और एग्जाम ओरिएंटेड थे वो मैंने आपको सारे के सारे करवा दिए। तो इससे आपको होगा कि जैसे जैसे वीकली Current Affairs हम करते जाएंगे, हर वीक के उस सैटरडे के दिन पूरे वीक का Current Affairs एमसीक्यू फॉर्मेट में डिस्कस करेंगे, जिससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता जाए। साथ ही साथ हमारे SSB की भी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, जिस जो 13 दिसंबर से ऑलरेडी स्टार्टेड है, लेकिन ये है SSB इंटरव्यू के लिए, उनके लिए है जो ऑलरेडी CDS 2 2023 को क्वालिफाई करेंगे। इसके साथ साथ हम लोगों ने एक लक्ष्य फाउंडेशन कोर्सेज भी लॉन्च किया है डिफेंस एग्जाम के लिए, जो कि सारे डिफेंस एग्जाम के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है, और वो स्टार्ट हो चुका है थर्टीन सिक्सटीन दिसंबर के लिए। और मिशन CDS, चूंकि CDS की अभी सबसे रिसेंट वैकेंसी आई है, तो उसके लिए हम लोगों ने एक बैच प्लान किया है जिसमें 180 डेज का हम स्ट्रक्चर्ड पेड कोर्सेज आपको देंगे, प्लस 200 प्लस आवर्स की लाइव क्लासेस होंगी, 180 प्लस पीडीएफ मिलेंगे, 4500 प्लस प्रैक्टिस क्वेश्चन और एक्सेस टू 30 मॉक टेस्ट। और ये सेशन स्टार्ट हो चुका है 21 दिसंबर से। तो अगर आप में से जो भी स्टूडेंट CDS 1 2023 के लिए प्रिपेयर करें, देखो ज्यादा दिन एग्जाम में नहीं है, एग्जाम 16 अप्रैल को होने वाला है, तो आप हमारे साथ जुड़कर अपनी तैयारी को आप कंप्लीट कर सकते हैं, ताकि CDS 1 2023 के लिए के में SSB के लिए आप निश्चिंत हो सकें। तो दोस्तों इसका पीडीएफ मैं आपको अपने Telegram ग्रुप पे शेयर कर दूंगा, जिसका नाम है जीए बाई शशांक। उस पर आपको इस पूरे सेशन का पीडीएफ विथ एनोटेशंस मिल जाएगा। तो आज के सेशन के लिए दोस्तों बस इतना ही।
अब मिलेंगे अपने अगले सेशन में एक अगले एक नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तो अगले वीक का Current Affairs हम लोग करेंगे नेक्स्ट वीक में, जिसमें हम लोग सैटरडे के दिन पूरे के पूरे वीक के इंपॉर्टेंट Current Affairs को डिस्कस करेंगे। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। अब मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तो आज के सेशन के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। तब तक सभी दोस्तों को जय हिंद, जय भारत। और अगर आपका कोई भी डाउट है तो 9650052904 पर कॉल करके आप उसका आंसर, उससे रिलेटेड कंसर्न्स को सॉल्व कर सकते हैं। और आज के सेशन के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलेंगे अपने अगले सेशन में। और मैंने ऑलरेडी Telegram चैनल पर अपना पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा आज के सेशन का, तो आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के सेशन के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलेंगे हर एक सैटरडे को, जिसमें हम लोग पूरे वीक का Current Affairs एमसीक्यू फॉर्मेट में डिस्कस करेंगे।